Hello friends, welcome back to my YouTube channel Satya Gharelu Nuskha. Friends, आज मैं आपको बताऊंगा कि बासी रोटी का प्रयोग करके आप किस तरह से अनेक बीमारियों से निजात पा सकते हैं, छुटकारा पा सकते हैं। फ्रेंड्स, ये बासी रोटी जो होती है, शाम को जब आप भोजन बनाते हैं तो जो रोटियां बच जाती हैं आप उसे निरर्थक समझ के, बेकार समझ के फेंक देते हैं, लेकिन आपको उस बची हुई रोटी को अब फेंकने की ज़रूरत नहीं है। फ्रेंड्स, ये बहुत ही लाभकारी होती है। हमारे बुजुर्ग सदा ही बासी रोटी का प्रयोग करते आए हैं और वे हमेशा ही स्वस्थ रहते थे। फ्रेंड्स, इसकी पहली और मुख्य विशेषता है कि अगर सुबह में आप बासी रोटी बकरी के दूध के साथ में सेवन करते हैं तो आपकी आवाज़ जो है एकदम से सुरीली हो जाएगी, आपकी मोटी आवाज़ कोयल की आवाज़ की तरह से आने लगेगी, आपकी आवाज़ में सुंदरता आएगी। फ्रेंड्स, अगर आपको शुगर की परेशानी है तो आप गर्म दूध के साथ बासी रोटी का सेवन करेंगे तो इस बासी रोटी में कुछ ऐसे बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो आपको शुगर की परेशानी से छुटकारा दिलाएंगे, आपका शुगर लेवल कम होगा। फ्रेंड्स, अगर आपको उच्च रक्तचाप यानी ब्लड प्रेशर की परेशानी है तो आप ठंडे दूध में बासी रोटी मिला करके खाइए तो आपको विशेष लाभ मिलेगा। इसके अतिरिक्त आपको अगर पाचन क्रिया में गड़बड़ी है, आपका पाचन ठीक नहीं है तो आप बासी रोटी का सेवन सुबह में कीजिए तो आपकी पाचन क्रिया शुद्ध होती है। फ्रेंड्स, आप हमेशा स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। इन कामनाओं के साथ फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी, एक नए सुझाव के साथ। फ्रेंड्स, यदि आपको मेरी यह वीडियो, मेरी यह जानकारी अच्छी लगे तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye friends.